अगनी वीर में 50% जवानों को स्थाई करने के पर मंधन हो रहा है केंद्र सरकार बड़े बदलाव की योशना बना रही है अभी से 25% जवानों को स्थाई करने का प्रावधान है अगनी वीर में 50% जवानों को स्थाई करने के योशना है अभी से 25% जवानों को ट्रेनिंग दी जा रही है जुसके बाद ये नहीं उखती होगी अगनी वीर में 50% जवानों को स्थाई करने की भी योशना पर मन्थन चल रहा है बिल्कुल इस मुद्धे को लेकर विबख्षन जिस तरीके से मामला गर्माया था और कहा गया था कि आखेर अगनी वीर के जरीए कि लोगों को रोजगार मिलेंगे क्या एक वो स्थान प्राप्ट कर पाएंगे इस तमाम चीज़ों को लेकर जिस तरीके से सत्तपक की घेरबंदी की गए थी लेकिन अब लग रहा है कि सत्तपक्षन तमाम चीज़ों को पार करते हुए एक मुद्दे पर जरू पहुंचता हुए नजर आ रहा है और मामला पर को साफ है कि अगनी वीरों को जो है भविश्य में जाकर 50% स्थाई किया जा सकता है जिसको लेकर केंद्र सरकार इस वक्त म लवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए तो देखिए केंद्र सरकार अब ये बड़े बतलाब की योज़्या बनाती हुए लसर आ रही है और ऐसे में अगली वीरों को 25% जवारों को ट्रेनिंग के बास साही करने का ये प्रावधान हो सकता है और अगली बड़ी ख़बर भी दिल्ली से है मशूर अभी नित्री वाहेदा रहमान को बड़ा सम्मान दिया गया है दादा साहिब फाल के लाइफटाइम अचीव्मेंट पुरुसकार से वे सम्मानत होई है और देखिए ये किसी भी अभरेट्री के लिए एक बड़ा सभा के होता है और ऐसे वे उन्हें सम्मानत किया गया है दादा साहिब फाल के लाइफटाइम अचीव्मेंट पुरुसकार से मशूरा भी निज्री वहेता रह्मान को ये बड़ा संबान दिया क्या है तादा साहे फाल के लाइफ टाइम अच्रीवमेंट को उसकार से वे संबानत में है लाइक और शेयर वीडियोस, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लवन भारत सच है तो दिखेगा